विल्कम बैक तो मैं चैनल PM Coaching Classes और मैंने classes भी स्टार्ट किये कहाँ पर तो offline classes मेरे एक जुन 2023 से स्टार्ट होंगे वो तलेगाव दाबाडे में अम भी डिवाई पाटिल कॉलेग जो है डिवाई पाटिल कॉलेग के बाजू में ओम हाइट्स या ओम करके एक बिल्डिंग है उसी बिल्डिंग में मैंने classes स्टार्ट कर दिये हैं और आपको अगर फिप तुट्वेल्थ के स्टूडेंट के लिए वो classes से और आपको सारे सब्जेक्ट बढ़ाई जाएंगे विप तू तू के स्टूडेंट के लिए तो एक जस्ट यहां पर आप मुझे कॉंजे कॉंटेक्क कर से दिया अपर मेरा कॉंटेक्ट नपर भी दिया हुआ है इस वीडियो में तो आप मुझे कॉंटेक्क कर सकते हैं decimal places three digit decimal places after decimal point three digit तक कैसे निकालते हैं तो अभी यहाँ पे में square root of 144 जिसका square root मतलब whole number square root क्या है अभी square root और square यह दोनों opposite square हम कैसे निकालते हैं तो square निकालने के लिए हम लोग उसी संक्या को उसी संक्या से मल्टिप्लाई कर देते हैं तो जो भी answer हमें मिलता है उसको हम square केते हैं और उसके विप्रिज्यों क्रिया होती है उसको square root केते हैं मतलब it's vice versa और opposite की हो तो यहाँ पे integer whole number whole number का square root कैसे निकालते हैं factorization method by prime factorization method prime factorization method क्या है यह आपने सीका है तो यहाँ पे मैं सिर्फ आपको यह बताऊँगा कि prime factorization method से square root कैसे निकालते है इसी whole number का जिसका square root exist होता है वो तो उसके लिए हमें ऐसे लिखना है और यहाँ पे 144 जिस नंबर का में square root निकालने वह नंबर यहाँ पी लिकना है और उसके factorization करने है पहले तो हम लोग क्या करेंगे factorization में पहले सब से minimum लोग संध्या कौन से है छोटी संध्या एक से तो सब से सब एक सब को divide होता है तो हम लग 2 से start करेंगे दो से इसको division होता है क्या divisibility rule का भी मेरा एक वीडियो है वह आप देख लिजे उसमें त्यारोटिकली मैंने समझा दिया है कि 2 का divisibility test क्या है 3 का क्या है 4 का क्या है 7 का क्या है तो आप देख लिजे तो 2 से इसको divide क्या है 2 7s are 14 2 2s are 4 तो 72 इसके बाद 72 को again 2 से जाता है division तो 2 3s are 6 1 बचा 2 6s are 12 तो 36 इसको भी 2 से जाता है ठीके 2 2 18 अतलब 18 2s are 36 then 2 9s are 18 अभी 9 को 2 से नहीं जाता तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर हमें 1 आना चाहिए यहाँ पर 1 आने तक हमें factor निकलने ऐसे हम लोग factor निकलते है 2 हो गया 2 के बाद 3 से जाता है क्या division ठीके तो 3 3s are 9 तो इस 3 form 3 से लाएंगे 3 3s are 1 तो यह हमारे factors निकल गए तो हमारे factors के आगए 2 2 2 2 2 3 3 अभी इसके बाद हमने factor निकल दे लेकिन factorization factor निकलना यह तो हमारा काम नहीं है दो-दो के pair बनाएंगे तो 2 2 पहले 2 के बना दिये फिर दूसरे 2 के बना दिये फिर 3 के बना दिये आपने पड़ाए a raise to m into a raise to n is equal to a raise to m plus n ea m1 है जिसके उपर पावर पुछ नहीं रहती है उसके उपर पावर 1 रहती है मेचा तो 1 plus 1 2 2 की पावर 2 और 3 की पावर 1 plus 1 2 exponent rule आप देख लिजी वीडियो exponent का में मेरा वीडियो है और आप देख लिजी उसकी लिंक मैं इसमें देता हूँ उसके बाद 2 square, 2 square, 3 square यह हम ऐसे लिख सकते हैं उसके बाद इसको a raise to m into a raise to n into b raise to n सेम है m, m, m तो हम लोग क्या करेंगे इसकी पावर पावर निकालेगे 2 multiple by 2 multiple by 3 raise to 2 तो 2 multiple by 2, 4, 4, 3s are 12, 12 square 144 तो यह क्या हो गया, 12 का square हो गया 144, 144 is equal to 12 raise to 2 इसके बाद square root of 144, 144 का square root कितना आ गया, 12 इस प्रकार के वीडियो के लिए आप यह मेरा चैनल देख लिजे, आप चैनल को subscribe कर सकते, अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया देतो, और और आप क्लासेस के लिए भी जॉइन कर सकते, अगर जॉइन करना है, तो आप मुझे contact कर सकते और आपका admission बुक कर सकते, एक जुन से मेरा क्लासेस वहाँ पे स्टार्ट हो रहे है, अम्मी में, वारंगवाडी में, डिवाए पडिल कोलेज के बाजु में, जो भी 12th के लिए, thank you for watching the video, if you like it please do share it and subscribe channel for more such fruitful videos, thank you